कि गुट इवनिंग गुट इवनिंग कि मैसेज़ी सोड़ा लेट बढ़े जाते हैं सौरी चलो तो कलापा डिसकर्स कर रहे थे अपना सौरी चलो दुबारा बोलता हूं मैं कल आपा डिसकर्स कर रहे थे अपना फारडे लॉव और फारडे लॉव मैंने एक्सलेंग गया था तो वो कॉश्चन में फड़ावड यहां पर लिख देता हूं उसको फिर आपा सॉल्वाउट करेंगे और सॉल्वाउट करने के बाद आप बाकी चीसे देखते हैं कि कॉश्चन जो है वो मैं फर्स्ट लॉग या गॉर्डिंग कैसे सॉल्व कर सकता हूं आपने कॉश्चन पढ़ा कोश्चन की स्टेटमेंट बढ़ी स्टेटमेंट पढ़के तो यही लग रहा था कि वो सेकेंड लॉव से सॉल्व होगा ऐसे कॉश्चन को फर्स्ट लॉव से कैसे सॉल्व करेंगे यह मैं आपको बता रहा हूं इसके बाद आप आपना नेक्स पॉर्शन जो है वो स्टार्ट करेंगे हम हमारे एक पॉर्शन कम्प्लीट कर चुके हैं दूसरे पॉर्शन पर आ जाएंगे यहां पर आज आपने डिफ क्या होती है यह सब चीज़े आप आज पढ़ेंगे उससे पहले में आपको में तो यहां पर देता हूं आगे जो भी अपना केस रहेगा देखो कुश्चन में एक बार शॉट पॉम में लिख रहा हूं क्योंकि पूरा कुश्चन तो मैंने कल लिखी दिया था दो सेल थे हमारे पास एक था सिल्वर नाइट्रेड और एक था कॉपर सल्फेड दोनों जो थे वो सीरीज ने कनेक्टेड थे ऐसा बताया हुआ था फिर हमें ये बोला था करंट पास किया गया 2.5 एंपियर था और सिल्वर का 1.078 मास्ट जो है वो डिपोजित हो गया था यानि कितने ग्रांट वेट सिल्वर जो है वो डिपोजित होगी थी हमें ये पुछ होआ था कॉपर का कितना वेट डिपोजित होगा अब ये लिए लिए तो देखो मैं आपको एक चीज बता रहा था सेकंड वाले मैधर से तो आपा ने करी लिया था फर्स्ट वाले मैधर से बता रहा था अगर मैं फारडे का फॉर्मॉला क्या बताया था अब देखो सबसे पहले मुझे सिल्वर की अमाउट दी हुई है अमाउट दी हुई है अमाउट दी हुई है मुझे की वेल्यू पता है, पर तरइफ। नहीं नहीं पताना। तो यहां से मैं क्या करूंगा सबसे पहले टाइफ। टाइफ। कीवेल्यू कि देखो। टाइफ आजाएगा ए इंटू एंटू एन एफ तो यहां पे अपने पास क्या कैस आएगा। कि अमाउंट कितनी गिवन है वन पॉइंट जीनो सेवन एक वेलेंसी कितनी है सिल्वर नाइट्रेट में एजी पॉजिटिव एन ओध्री नेगिटिव तो विलेंसी बन है तो एन की वैलिवारी बन और फारडे कॉंस्टेंट होता है नाइटी सिक्स फाइवंड्रेट डिवाइड़ वाई मास ओफ दा सिल्वर का मास ने किवन था वन जिरो एट और करेंट कितना है करेंट है हमारा तो यहां पर देखो मैं आप पर एक चीज़ बताता हूं आप यहां पर सिल्वर का एजएक्ट मास यूज करो आपको हैं सिल्वर का एजएक्ट मास है हमारे पास 107.8 तो देखो यहां डेसिमल रिमूव करूंगा तो थाउसेंड आएगा यहां डेसिमल रिमूव करूंगा तो टैन आएगा यहां वाली वैल्यू हमारी कट हो गई इसका यहां पर कोई रोली नहीं है फिर यह वाली दो जिरो से य तो हमारे पास हमारा कित्रा आ गया 965 by 2.5 इसको भी स्टॉम कर रेता हूँ यह 10 आ गया फाइब टेबल पर धाट हो जाएगा 525-25 और यहां पर आ जाएगा क्या बोला था मैंने जब आपा टाइम कैलकुलेट क्या करेंगे टाइम हमेशा अपने को सेकंड में लेना है तो यहां पे अपने पास टाइम आ गया क्योंकि मुझे कॉपर का मास न कालना था, तो यहां पे मैने那我們 कॉपर का मासा तरका है को करें अब में कॉपर का मास clutch इसनी निकाल लीट तो इसकी तो मुझे निकाल लीट निकालिहें पाद की 63.5, current है 2.5, time है 386, valency area copper की plus 2, और faraday constant है 96500, solve कर लेना, answer निकाल लेना, जो answer अपना कल second method से आया था ना, वो सेम answer आएगा, चेक कर लेना चाहिए, तो आपने पहला वाला formula यूज़ करके भी निकाल लिया, अब एक बार का solution ना, बुक में देखना, बुक में देखोगे, दो मिनट के लिए देखोगे, बुक बंद कर दोगे, इसी चीज़ पर आ जाओगे, तो बुक वाला जो थोड़ा method है वो typical दिया हुआ है, यह वाला method बिल्कुल सेम है, जो हमारा formula है वो direct लग जाता है, बुक वाला formula direct लगता उसके लिए अपने को दो-तिन चीज़े पहले solve करनी पड़ती है, तो यह वाला formula the best है, इसी से numerical करोगे, किसी बच्चे को कोई दिक्कात है तो बताओ, जो sir, ठीक है जी, चलो, बहुत बढ़िया, तो यह अपने पास अपना faraday law काम था, complete हो गया यहां पे, अब मैं यहां पे आगे जो है अपनी further definitions को शुरू कर रहा हूँ, तो इसको मैं यहां पे रब कर देता हूँ, नेयर टॉपिक हम हमारा स्टार्ट कर दें है, इलेक्ट्रो कमिस्पीटा पहला portion हमारा complete हो गया, पहले portion में आपा ने पढ़ना था, faraday law थक, second portion में आपा बढ़ेंगे अपनी conductivity की value मैंने बताया, conductance पढ़ेंगे, conductivity पढ़ेंगे, conductivity के types पढ़ेंगे, दिभाए हक्का लॉंजागर equation पढ़ेंगे, कौहल रॉष्टो पढ़ेंगे, तो ये 4-5 topic हमारे रहेंगे, second part में, third part में हम पढ़ना start कर देंगे, sorry, third part में हम पढ़ना start कर देंगे, galvanic cell और goldic cell, उनके बारे में detail में discussion करेंगे, फिर fourth में हम पढ़ेंगे हमारे secondary cells को, जिनको हम charge कर सकते हैं, और हमारे chapter का last part रहेगा, यान्दी कि fifth part, that is corrosion या रस्के, तो हमारा जो chapter है, वो total मैंने पांच parts में divide कर दखा है, उसमें से एक part हमने complete कर लिया, अब आगे हैं हम हमारे नए topic पे, नए topic है हमारा conductors का, तो सबसे पहले सबसे मुश्किल definition आगई हमारी की conductors क्या होती हैं, तो conductors क्या होती हैं, conductors हमारे वो substances हैं, जो electricity conduct करती हैं, यह substances solid state में भी हो सकती हैं, और liquid या molten state में भी हो सकती हैं, थोसबस्टान्सेज विच गंड़क्ट इलेक्रिसीटी इन असलिड सथे, कोमा, मोल्टन स्थेट और इन अलिक्विड स्थेट आरकार्ड गंड़क्टर्स, तो सिंपल सी रेफिनेशन बताहीं मैने, इन इन लिक्विड स्टेट या मोल्टन स्टेट लिक्विड स्टेट या मोल्टन स्टेट एक भी बात है डेफिनेशन में चाहिए मैंने तीन वर्ड यूज गी हो लेकिन क्लासिफिकेशन के बेसिस पे दो ही तरह के राएंगे एक तो वह जो स्टेट में होती है एक वह जो स्टेट में होते हैं उनको अच्छे आप आप बोलते हैं इलेक्ट्रोनी कंड़क्टर्स प्लापक्टर्स विचर एकजिस्ट एंइस एंज स्टेट अरकार इलेक्टोनी कंड़क्टर्स यानि कि इसका सबसे बड़ीया एक्जामपल रहेगा आपकी मैटल्स जो हमारी मैटल्स होती है वह सॉलिड ड्सटेट में इलेक्टिशिटी कंड़क्ट करती हैं तो इसलिए आप आप बोल सकते हैं कि जो हमारी metals होती हैं वो हमारे electronic conductors हैं पहले chapter में मैंने आपको बताये थे न सेमी कंडॉक्टर N-type और P-type जिनकी conductivity हमने doping करके increase करती थी तो वो जो N-type semiconductor है P-type semiconductor है वो भी हमारे solid semiconductor है तो वो भी हमारे electronic conductors में आती हैं तो यहां में basic example आप ले सकते हो metals का उसके अलावा N-type या P-type semiconductor जो होती हैं वो भी हमारे electronic conductor ही होती है तो जो हमारे solid state वाले conductors होती है न उनको आपक्या बोलती है electronic conductors बोलती है फिर आजाओ हमारे दूसरे type पे वो conductors जो liquid state या molten state में electricity conductors रहती हैं उन्हें हम क्या बोलती है electrolytes electrolytes हमारे वो conductors है जो liquid या molten state में electricity conduct रहती हैं यह definition तो मैंने आपको पहली बता दी थी जब आपा electrolytic cell को पढ़ रहे थे पर मैंने इसको explain नहीं किया था मैंने just इसकी definition बताई थी मैंने बोला था electrolytes हमारे वो substances होती है जो dissociate होने पे ions produce करेंगे अब अगर ions produce हुए है ions हमारे charge particles है तो वो electricity को conduct करेंगे ही करेंगे तो वहां पर अपने पास electricity conduction की बात आती है electrolytes होती है वो भी electricity के अंदर कर सकती है तो यहां पर मैंने आपको इतना ही बताया था फिर मैंने यह बोला था कि आगे further type के होती है strong electrolyte इक electrolyte उसके बारे में discussion आपा बात में करेंगे तो वो जो बात था वो आ गया आज आपने यही discussion करनी है हमारा जो focus है वो electronic conductors पे नहीं है इसके बारे में तो आपा काफी बढ़ चुकी है 9th class से बढ़ रहे हैं electronic conductors के बारे में आपा बहुत जानते हैं आपा ने इस chapter में focus करना है हमारे electrolytes के तो पहले मैं आपको बताऊंगा electrolyte क्या होती है फिर मैं आपको electrolytes की दो टाइप बताऊंगा strong electrolyte, weak electrolyte और फिर मैं आपको डिफेरेंट डिफेरेंट डाइपस के फैक्टर बताऊंगा जिन फैक्टर से electrolyte की conductivity या कि जो वह है वह डिपेंडेंट है तो यह सब चीज़े आपा भी डिसकस कर रहे हैं है है हमारी electrolyte कि तो सबसे पहले हमें इलेक्ट्रोलाइट जिस जो है वो डिफाइन कर दी है पहले ही डिफाइन कर चुका हमाँ है जो सबस्टांसेज विच विच ओन पासिंग इलेक्रिक करेंट को दिसोस्टियेट इंटू आयंस कि अब इसमें थोड़ा सा एड कर रहा हूं कि मुझे कंडक्टर्स का बदाना है कंड़क्टर्स के वाणिक इलेक्रोलाइट क्या होती में तो दो सबस्टांसेज विच ओन पासिंग इलेक्रिक करन डिसोस्टेट इंटू आयंस एंड तंड़क्ट इलेक्रिसिटी तो हमारे पास ऐसे जितनी भी सबस्टांसेज जो आयंस में कंवर्ट होके इलेक्रिसिटी कंड़क्ट करती हैं उन सभी को आपा क्या बोलेंगे इलेक्रो लाइट बोलेंगे जैसे कि हमारा बॉस्टा के एंट एलेक्रिक कंड़क्ट क्रेंगे तो यह भी हमारा एलेक्रो लाइट है तो अलगलग ताइप के पर मुझसे किसी ने पूछा कि सर यह दोनों अलगलग टाइपके इने इसका नाम इसका नाम IncL दोनों अदर अलग बच्चे होती है अलगलग बच्चों के अलगलग परक्रेंटेज आती हैं सेम परसेंटेज पर ही आएंगे, जो जितनी मैनद करेगा उसकी तरी परसेंटेज आएगी, सेम केस यहां पर है, हमारे पास अलगलग इलेक्ट्रोलाइट है, जो हमारे डिफरेंट टाइप्स के इलेक्ट्रोलाइट होती है, वो सेम नंबर ओफ आइंस प्रड्यूस नहीं कर जो कम आएंस को प्रड्यूस करेंगे, कम इलेक्ट्रिसिटी करेंगी, उसके अक्वर्डिंग हमारे पास जो हमारे इलेक्ट्रोलाइट होंगे, वो दो तरह से क्लासिफाई हो जाएंगे, एक तो वो इलेक्ट्रोलाइट जो ज्यादा आएंस प्रड्यूस करेंगे, कि गार डूकर किसे ड़ीख विचिक सेकीड नाम से में कि की डएफिनिशन देने की सरूरत देती है श्राइटकर्र लाइट, इस णुढ़न वी उंचीalt, व्मे आ देती हैं, जो लार्ज नंबर अख फाइंस फ्राइन स्तरी है लिए कंघिति ह lerी नूर है यह का मां प्रोडियूस करें अब एक परस्लों क्या अलिएंस प्रडियूस मेलाखत falta होंगे यह यह कि अपरD年前 एक यह डिस्वीada होगी उतने ज्यादा आइन्स प्रडियूस होगे उतनी ज्यादा इलेक्रिसिटी कंड़क्ट होगी तो यहां पे मैं आपको स्टॉंग एक्रोलाइट्स की डैफिनिशन दे रहा हूँ स्ट्रॉंग एक्रोलाइट्स अगोज विच दिस्टॉस येट्स अर्मोस्ट कंप्लीट लिए अगर आपने सो ग्राम एक्रोड लिया था ना तो सो ग्राम में से निन्यानवे पॉइंट नाइन ग्राम जो है वो तूट गया लगबग लगबग जितनी वी अमांट आपने ली जी सारी डिसोसियेट हो गई सबने आइंस बना दिये इसका मतलब लार्ज नंबर ओफाइंस प्रोड्यूस होगे तो यह होते हैं हमारे पास हमारे स्ट्रॉंग एक्जामपल दोंगा पहले आप डेफिनिशन्स वो कवर करती हैं तो स्ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट्स ने स्ट्रॉंग एलेक्ट्रोलाइट्स वो होती हैं जो लार्ज नंबर ओफाइंस प्रड्यूस करेंगे और जो हाई कंडुक्शन से मतलब है अब इसने बिल्कुल ओपोसे लिखता हो वो आ जाएंगे हमारे वीक्ट्रोलाइट्स यह आल्मोस्ट कंप्लीट्ली डिसोसियेट ह होती हैं वो नेग्लीजीबली डिसोसियेट होंगे ना के बरापर सो ग्राम में से कोई एक ग्राम आधा ग्राम बस इतना ही डिसोसियेशन हुआ तो यहां पे अपने पास वीक्ट्रोलाइट्स आएंगे विच डिसोसियेट्स अल्मोस्ट नेग्लीजीबली ना के बरापर डिसोसियेट हुए तो यहां पे डिसोसियेशन ही कम हुई है तो आइंस की कम होंगे प्रडियूस्ट्स इससदेशन ही कि इतना कम चार्ज और जिदना कम चार्ज होगा अतनी कम उक्रसिटी तो यहां पे अपने पास आएगी जो सी किल्दैक्शन सब्सक्राइब है हमारे वीक एलेक्तरलाइट्स तो हमारे पास बेसिकली हमारे doubter के इलेक्ट्रोलाइट सो गए स्ट्रोंग एलेक्ट्रोलाइट्स और लीक एलेक्ट्रोलाइट्स एग्जांपल क्या बनेंगे इनके बहुत सारे एग्जांपल बन सकते हैं पर मैं आपको थोड़ा सा जैणरलाइज़ बता देता हूं जो भी हमारे इनार्गैनिक के सॉल्ट एं चुपिर बशुआ थे! पूरिक में भाद करूए इलेकृ पूरिक में पारिक है। को इन-गनिक के बीस मेट वे मिलाय और छोपी यार्य फ्रीं मेटे यह सबी कि इन सबी को आपको क्या बोलते हैं ये सारे के सारे कि विस्वर्ट और लाज नंबर आइस प्रिज्ट करेंगे और इनके अंदर जो होगी एलेक्ट्रिकल कंडुक्टिविटी वो लार जाएगी लेकिन अगर मैं यहां पर आ जाता हूं वीक एलेक्ट्रोलाइट्स में हमारे जन्रल एक्जाम पर आते हैं कि और गेनिक के सॉल्ड जैसे CH3COOAG इसको बोलते हैं सिल्वर एसेटेट हमारा ओर्गेनिक सॉल्ड है ओर्गेनिक के एसे जैसे एसेटी कैसे आगया CH3COOAG और घनिक के बेस नहौर तो यह वाले समारे फिलेक्ट्रोलाइट्स के एक्जाम पर वे और यह जैंगे फिलेक्ट्रोलाइट्स में ना के बरड़़ डिससुएट होती है इन की ज्यादा डिससीयेशन भी होती है तो यह हमारे पास हमारी definition थी complete हो गई इलेक्ट्रोलाइट्स पहरे मैंने आपको बताया आप इंडॉक्टर्स के बारे में दो तरह के इंडॉक्टर होती हैं फिर उसमें आपने इलेक्ट्रोलाइट को डिटेल में बढ़ना था इलेक्ट्रोलाइट की डेफिनेशन बताई हु यहां तक किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम है तो बोलो प्लीज है कोई भी डाउट है तो बोल सकते हो चीक है सिमरन चीक है हादिक चलिए चलिए तो बोर्ड जूम करना सर दूर सर कैमरा जूम करूं अच्छा कैमरा कैसे जूम करूं मतलब क्या देखना तोने बता चोटा चोटा लेखा हुए देखने रहा हां जी यह मैं आपको बताता हूं जो आपका वीडियो जो पैक अप वीडियो उसमें दिखेगा बागी चलो भी मैं ध्यान रखूंगा बड़ा बड़ा भी लिख लूँगा पैसे मैं इतना चोटा नहीं लिखा हुआ इससे चोट लेने तो ले सकते हो कोई दिख़त नहीं है जूम एक्षोल में मेरी मर्जी में नहीं होगा जूम सेंटर में होगा तो यह थोड़ी ऐक बार बार स्क्रीन शॉट लेलो बाद में पढ़ो के क्लियर आ जाएगा कोई दिख्कत नहीं हैं बाद में अभी मैं जो लिखूंगा नो बड़ा लिखूंगा सब कुछ हां जी रब कर दूंगा एक बार इस चलो यह सब कुछ ऐसी दूड़ मत बोलोगी चौक चौक बागी बड़ा बड़ा ले लेंके कोई बात नी आप जियान बढ़ा साहओ तो यह अपना अपना कंडॉक्टर्स का टॉपिक था इसके बाद आपका नी नेक्स टॉपिक हमारा स्टार्ट करना है जैसा मैंने आपको बताया था कि आपको पढ़ेंगे पहले आपको पढ़ेंगे resistance, फिर आपा पढ़ेंगे conductance, उसके बाद आपा पढ़ेंगे resistivity, conductivity और फिर conductivity के further दो types होते हैं वो पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़े पढ़नी हैं, काम की चीज़े हैं, जो भी अभी मैं आपको formulas लिखबाऊंगा, वो सारे formulas numerical में use होते हैं तो ये हमारे पास हमारे second type के numerical आदे जो electro chemistry में से आ सकती हैं तो पहले terms देखो formulas देखो, बागी की जो चीज़े हैं आपा बात में करेंगे अच्छा एक चीज़ तो मैं भूली गया रुखो अभी मैं आपको electrolytes के factor तो बताने ही बूल गया कौन कौन से फेक्टर है जिनपे conduction depend करेगी वेक्टर तो आपने पढ़े ही नहीं तो पहले आपक पढ़ेगी आप ये चीज़ अपनी जो जाती ही तो हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे तो है तो है तो पैक्टर्स अफेक्टिंग कंड़क्टिविटी ओफ कर सब्सक्राइब जो इलेक्ट्रोलाइट्स इतना बड़ा लएक्ट्रिकल कर दो किवीटी है उच्च्च की इस स्पेक्टर पे निपने ब्लेदे ये मुझे बताना है आप देखो कौनल से नंकरे है पहला नेचर ओफ इलेक्टरोलाइप की दूसरा फ्ट्रेन हमारा या नेचर ओफ सोलने लेंग लाइड टीसरा प्रेक्टर हमारा concentration चोथा फेक्टर है हमारा temperature पांचा फेक्टर है हमारा size of the ions और लास्ट फेक्टर है हमारा viscosity तो ये छे फेक्टर हैं इन छे फेक्टर्स पे मैंने बताना है conductivity कम होगी या ज्यादा होगी देखो फेक्टर तो मैं बाद में explain करूँगा पहले मैं आपको कुछ एक चीज़े बता देता हूँ जो यहाँ पे use होगी सबसे पहली चीज़ यहाँ पे क्या use होगी आपने यह चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर हमारे फेक्टर को याद रखनी है movement की अगर हमारे आयंस movement कर पा रहे हैं motion शो कर पा रहे हैं तब ही तो वो electricity conduct करेंगी अगर वो motion नहीं शो कर पा रहे हैं तो वो electricity conduct नहीं करेंगी तो यह दो तिन बाती हैं जो आपको माइंड में बता रहने चाहिए अंडर सुर वाली बाती थी फिर भी चलो एक बार मैंने बता दी तो उसके अकॉडिन आप वाली यह जो है वो एक्सक्रेंग कर लिए अब छे इलेक्टर में से पहला फेक्टर को मैं आल्रेडी एक्सक्र जो स्ट्रॉंग लेक्टर वाले जियादा आइंड प्रडूस करते हैं इमकी चानटिविटी ज्यादा आएगी यह जादा करेंगे लेकिन जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो कम आइन्स प्रोड्यूस करती हैं तो लो कंड़क्शन शो करेंगे अभी आपने दस मिनिट का लेक्चर दिया था इसमें तो पहला फेक्टर जो है वो तो हमारा हंडिड परसेंट क्लियर है ठीक फिर औस द्वाह दूसरे एक्टर हमारा नेचर ऑप में अबनानाँ ए तो एक्ट्रक्ट करेंगे हो चाले ही हमारा सौलिवेंट के दौध आगया होका हमारा सवर्मंट बोलाज या हमारा स्वोल्मेंट होगा नौन पॉलर तो यह कोशिन मेरा आप बच्चों से है आप बताओ किस केस में कंड़क्टिविटी ज्यादा आएगी पॉलर में या नौन पॉलर में पॉलर में सारी का ने बोला पॉलर में किसी को उच और लग रहा हो तो बताओ जोड़ा जल्दी जल्दी बताने पेच्चे थाइम थोड़ा कम है पॉलर में सोलोरमय चलो पॉलर हो तो आपकी बात बात बादगी तो बिल्गुल सही आपने बताया पॉलर सॉल्ओंट के अंदर ज्यादा अथ एंड़ेशन आएगी क्योंकि वहां पे ज्यादा आइन्स प् होता है पॉलर सॉल्वेंट्स का नेचर होता है आइनिक नेचर होने की वज़े से यह लार्ज नमपर ऑफ आइन्स प्रोड्यूस करवाएंगे जितने ज्यादा आइन्स प्रोड्यूस होंगे उठी सारा कंडेक्शन अगर आप सोलनेट नाषी तो बहुत बढ़िया सेगंड फेक्เท्टर आप सबक्रों ने बताया जो सोल वीट है वह पोलर होना चाहिए उसमें लार्ज कंड्शन आपके पास कोई बी एक आईनिक सबस्टांस है उस इनिक सबस्टांस को तोड़ कर आपने ions बनाने हैं, इसी भी सबस्टार्स को dissociate करवाने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, heat कर दो, आप यहाँ पे heat करोगे, heat करने से क्या होगा, वो melt होगा, melt होते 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 हो, वो dissociate हो जाएगा, ions में convert हो जाएगा, तो अगर आपकी heat ज्यादा होगी, तो ions जल्दी होगे, heat ज्यादा करने के लिए आपको क्या करना पढ़ेदा, temperature हाई करना पढ़ेदा, तो अगर आप high temperature यूस करते हो, high temperature पे dissociation होती है, होगी तो लाज नमबर और उअंस फ्रडिव नंगे कले ज्यादा आसे इंग का July 7-7 । और अग्छ यहाद में तो अगर तेम्प्रीश्याशन ज्यादा ऑप diffless both में यहां पर डिसोसियेशन हो जाएगी कम उस वज़े से कंडुक्टिविटी एंडक्शन भी क्या आएगी कम आएगी तो यह हमारा टेपरेचर का था फिर आजाओ साइस ऑफ दा आएंस पे जो आएंस हमने बनाए वो छोटे साइस के हैं बड़े साइस के अब यह वाला फेक साइस में छोटे यहां होंगे साइस में बड़े जो हमारे स्मॉल आएंस होते हैं उनके साथ ज्यादा वाटर मॉलीक्यून आके अटैच होते हैं जिसको आप बोलते हो हाइड्रेशन है हाइड्रेशन का प्रोसेस क्या होता है हाइड्रेशन के प्रोसेस में एक आयन होगा उस आयन को आप पानी में डालो, तो जब उस आयन को आप पानी में डालोगे ना, पानी के मॉलिक्यूल उसको एट्रेक्ट करना स्चार्ट कर देंगे, जितना छोड़ा साइज होगा, उतने ज्यादा पानी के मॉलिक्यूल आके अट्रेक्ट करेंगे, जितने ज्यादा पानी के अगर आपके आयन का साइस बड़ा है तो वहां पर कम पानी आके अटेच होती है जिस वजह से पॉलेटी कम हो जाएगी कंड़क्शन आएगी कम अगर आपका जोटे साइस का आयन है तो यहां पर बच्चे बहुत सारे पानी के मौली क्यूल आके अटेच हो जाते हैं लेकिन अगर हमारे पास साइस बड़ा होता है बड़े साइस वाले पॉजिटिव चार्ज के पास पानी को एड्रेक्ट करने की पावर नहीं होती है तो यहां पर कम पानी के मौलेक्इच ओल ses ज्यादा कोलर्टी यहां पर कम मोलेक्योंे फ़कोडे लस्त वेसे अटेच हैं पसले और दी चलिए बहुत बढ़िए खर्यार फो सेνके सब्सक्राइट शब्सक्रार्ण शैचलिए बहुत बढ़िए सप्धार थी के जमरन तो यह अपने पास अपने प्रेस आगया किस चीज़ का चार फेक्टर थे मैंने आपको साइस वाला फेक्टर जो है वो बता दिया तो आपके पास हो आपके पतले-पतले सुल्यूशन्स और अग फिस है गाड़े सुल्यूशन्स मैं एक्ञापल लेता हूँ जैसे शहद जो ए वो बहुत जदा घाड़ा सॉलिशन होता है तो जब आप एक स्लाइड लोगें, मतलब आपके पास और श्ट्राइडिंग लोगें, पाणी समय नीचे जाएगा, उसके बाद मिल्क और बिडेंगी होता है क्योंकि जो हमारा honey है वो गाड़ा होता है उसकी viscosity ज्यादा होती है जिस वज़े से उसके particle slow move करती है और यहीं पर हमारा answer आ गया विसकॉसिटी क्या होती है विसकस यानि की गाड़ा तन तो यह विसकस नेचर होता है विसकस नेचर में आपका क्या बोलेंगे जिन सॉल्यूशन्स की विसकॉसिटी ज्यादा होती है थिसकॉसिटी होती है वो धिरे मूब करेंगे और जिनकी विस्कॉसिटी क्या होती है लो विसकॉसिटी होती है वो जल्दी पूव करेंगे तो मैंने आपको टॉफिक स्टार्ट करने से पहले बताया था м inclus हमारे पास हाई-viscosity तो धिरे movement low viscosity होगी तो ज्यादा movement, यानी कि fast movement जो fast move करेंगे क्या करेंगे? Conduction ज्यादा शूब तो जिनकी low viscosity होती है वो fast move करती हाई-conduction कि जिनकी विस्कॉसिटी ज्यादा होगी वो धीरे रूफ करेंगे लो गर्डेक्शन की वेल्यू शोगए यह था हमारे पास हमारा विस्कॉसिटी का फेक्टर अब आ जाता हूं मैं मेरे लास्ट फेक्टर ते कंसंट्रेशन का फेक्टर इसमें बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कंसंट्रेशन को बच्चे स्ट्रॉंग और वीक के साथ कनेक्ट कर देते हैं वो बोलते हैं जिनकी कंसंट्रेशन ज्यादा होगी वो स्ट्रॉंग जिनकी कंसंट्रेशन कम होगी वो वीक ऐसा कुछ नही का नेचर ओफ इलेक्रोलाइट के साथ कोई लेना देना नहीं है यह याव रखोंगे नहीं तो पेपर में गलती करके आओंगे अटानु आंजान संट्रेशन और बेट्र ओफिर्ले के अगदेना दिन निहें। आपते पास एक स्ट्रॉश्ए हैं वोसकता है डियूटिट भी हो सकता है rest आपकेवास इक उन सुव horns के सकता हैं अगलीक क्रेशन का स्ट्रॉंग वीक से अगदेना देना नहीं है concentration का factor आप दोनों में पढ़ते हो, strong में भी पढ़ते हो, weak में भी पढ़ते हो, अब concentrate का मतलब है ज़ाथा concentration, diluted का मतलब है कम concentration, तो यहां में मैं आपको क्या बता रहा हूँ जहां से सुलो, चाहे strong electrolyte है, चाहे weak electrolyte है, important बात है एक बार मैं बागी सबी चीज़े रख कर रहा हू ताकि इस पे आपका concentration बन जाए, टाइम भी थोड़ा होने वाला था, तो explanation तो मैं कल पूरी करूंगा, एक बार मैं आपको result बता रहा हूँ, चाहे strong electrolyte हो और चाहे weak electrolyte हो, डरी यूपी जो होते है, उनकी conduction होती है, वो हाई होती है, अगर आपके पास आपका concentrated electrolyte होगा, चाह है, वो week है, उसकी conduction होती है, जो, अब ऐसा क्यों होता है, यह फिर आपा देखे कि अपने ने